हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के वीडियो में बताऊंगी कि आपको breastfeeding के दौरान कौन-कौन सी चीज़ें नहीं खानी है, इससे आपका जो breast milk सप्लाई है वो लो होगा और उसको इन्फेक्शन होने के भी चांसेस हो सकते हैं। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं, तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये क्वेश्चन सबके मन में बहुत बार आता है कि माँ के खाने का असर बच्चे पे क्या होता है। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि माँ के खाने से जो मिल्क की जो क्वालिटी है वो अफेक्ट होती है क्या। फ्रेंड्स, इन सब के अलावा अगर माँ है ना खाने पीने में कुछ गड़बड़ करती है ना, तो बच्चे के ऊपर बहुत बाद में जाता है असर होना, सबसे पहले उसके माँ के ऊपर ही होता है असर। दूसरी चीज़ ये है कि जो माँ बहुत ज़्यादा खाती है वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करती है दूध, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। जो माँ सफ़ेद सफ़ेद चीज़ें ज़्यादा खाती है, जैसे दूध हो गया, चावल हो गया, ये सब चीज़ें खाती है तो ज़्यादा दूध प्रोड्यूस करती है, सफ़ेद सफ़ेद दूध ज़्यादा प्रोड्यूस करती है। जो माँ पतला पतला खाती है वो पतला पतला दूध बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करती है। फ्रेंड्स, ये सारे तो मिथ्स है। आपको अभी जानेंगे कि जो breastfeeding मदर है वो उन्हें क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए, आगे मैं बताती हूँ। फ्रेंड्स, पहली चीज़ है spicy food mother breastfeeding mothers को नहीं खानी चाहिए। ये नहीं होगा कि जो स्पाइसी फूड मदर खा रही है तो बच्चे का जो दूध है वो तीखा हो जाएगा, उसे ना पॉटी करने में भी तकलीफ़ होगी, ऐसा कुछ नहीं है। स्पाइसी फूड खाने से मदर्स का ना एसिडिटी शूट हो जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डेढ़ साल तक फीका फीका खाना खाना है, पर हाँ शुरू के कुछ महीनों तक आपको फीका खाना खाए, क्योंकि जब तक आपका रात का शेड्यूल सही नहीं है, आपका बच्चा रात को जागता है, दिन में जागता है, आपको नींद में सही प्रॉपर दे रहा नहीं है, इस वजह से अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाओगे तो आपका जो एसिडिटी लेवल है वो ज़्यादा हो जाएगा। एसिडिटी लेवल होने से ज़्यादा आपको छाती में जलन, उल्टी, सर में दर्द, ऐसी सारी समस्या होती है। इसलिए जब तक आपके बच्चे का जो नाइट रूटीन है वो सेट नहीं हो जाता है दो तीन महीने तक, आप थोड़ा ब्लेंड खाना खाइए, जिससे वजह से आपका जो एसिडिटी है वो शूट ना हो। और स्टार्टिंग के दिनों में अगर आपकी जस्ट डिलीवरी हुई है, अगर आप स्पाइसी खाना खाते हो तो आपको भी उस टाइम पे भी जलन हो सकती है, छाती में जलन, पेट में जलन हो सकती है, क्योंकि अभी अभी आपने डिलीवरी किया है और आपके अंदर शरीर के अंदर सारी चीज़ें इम्बैलेंस्ड है, क्योंकि नौ महीने तक आपका बच्चा आपके पेट में था, जिसकी वजह से सारी चीज़ें कंजस्टेड तरीके से वर्क कर रही थी। अब वो पूरा तरीके से फ्री हो गया है और उसे वर्क करने में थोड़ा सा टाइम लेता है, इसलिए जितना हो सके तीखा, मसालेदार, तेल तेल वाला खाना थोड़ा अवॉइड करें कुछ दो तीन महीने तक।
आगे चल के आप खा सकते हो। सेकेंड थिंग आपको सीरियल बेस्ड खाना ज़्यादा नहीं लेना है, जैसे कि चपाती हो गया, भाकरी हो गया, या फिर रोटी हो गया, या फिर पराठे हो गए, ये ज़्यादा नहीं लेना है। कई कई कल्चर में ऐसा होता है कि ज़्यादा चपाती दे देते हैं, ज़्यादा भाकरी दे देते हैं, ज़्यादा चावल दे देते हैं खाने को, और बाकी सब जो चीज़ें होती है वो थोड़ी थोड़ी होती है। इसलिए ज़्यादा चावल खाना, ज़्यादा रोटी खाना, ज़्यादा भाकरी खाना नहीं चाहिए। आपके हेल्थ के लिए अभी अभी आपने डिलीवरी किया है, आपको बहुत सारी चीज़ें न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, इसलिए आपके थाल, थाली में फ्रूट होना चाहिए, वेजिटेबल्स होना चाहिए, दाल होना चाहिए और बहुत सारा प्रोटीन्स होना चाहिए। अगर आप वेजिटेरियन नहीं है तो आप है ना सोयाबीन ये सब भी ले सकते हैं। अगर नॉनवेज खाते हैं तो बॉइल्ड चिकन होना चाहिए, एग होना चाहिए, ये सारा प्रोटीन्स वाला जो चीज़ें हैं वो आपके थाली में होनी चाहिए। सिर्फ चावल ज़्यादा और दाल थोड़ा सा और फ्रूट्स का अता पता नहीं, ऐसा खाना नहीं खाना चाहिए क्योंकि आपके हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा भाकरी ये सब खाओगे तो आपको रिकवरी में भी थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। चलिए मोटा मोटा बता देती हूँ कि आपको आपके थाली में क्या क्या होना चाहिए। फ्रेंड्स, आपके थाली में सबसे पहला प्रोटीन होना चाहिए। प्रोटीन आपके ना सारे जो चीज़ें हैं वो बिल्डअप करने में मदद करता है, इसलिए अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो बॉइल्ड चिकन या फिर एग होना चाहिए, बॉइल्ड एग होना चाहिए। आप वेजिटेरियन हैं तो सोयाबीन जो होता है उसकी सब्ज़ी ले सकते हैं, ज़्यादा स्पाइसी नहीं, उसकी सब्ज़ी ले सकते हैं, दाल ज़्यादा ले सकते हैं। इससे आपको प्रोटीन ज़्यादा रहेगा तो अच्छा आपका जो बिल्डअप होने में ज़्यादा हेल्प करेगा। आपके थाली में फ़ाइबर होना चाहिए, फाइबर रिच फ्रूट वेजिटेबल्स खाने, मतलब ग्रीन वेजिटेबल्स खाए जिसमें फ़ाइबर ज़्यादा है वो खाए, और ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स होए और फ्रूट्स रहे और पानी ज़्यादा रहे। ये चार पाँचों चीज़ें जो बताया वो ज़्यादा हो। और जो सीरियल्स है जैसे कि चावल भाकरी दाल, चावल भाकरी और गेहूं की रोटी भाकरी, ये सब है ना कम हो, एकदम लास्ट में हो। ये सब ज़्यादा खाने से आपको जो शरीर है वो जल्दी भर के आएगा, जो भी लॉस हुआ है वो जल्दी भर के आएगा। आप ब्रेस्ट फीड कराते हैं, आपके शरीर से भी बहुत सारी चीज़ें breast milk के थ्रू चली जाती है, तो इससे भी भर के आएगा आपके शरीर में। फ्रेंड्स, बच्चे दूध के जो इंक्रीमेंट के लिए या फिर आपसे कह सकते हो दूध की सप्लाई बढ़ाने के लिए हाई प्रोटीन डाइट होना ज़रूरी है। और प्लस आपके जो चीज़ें जो बिल्डअप करने के लिए जो भी लॉस हुआ है वो भी बिल्डअप करने के लिए हाई प्रोटीन डाइट की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। इसलिए चावल ज़्यादा खाना या फिर रोटी ज़्यादा खाना ये अवॉइड करके ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट वेजिटेबल्स सारी चीज़ें ज़्यादा खाएं और ये थोड़ा सा खाएं।
तीसरी चीज़, आपको इंस्टेंट फ़ूड जो होता है ना वो अवॉइड करना है। जैसे कि मैगी हो गया, इंस्टेंट मैगी जो भी गैस पे थोड़ा पानी डाल के पका के खा लो, वैसा वाला नहीं चाहिए। या ये पास्ता हो गया जो इंस्टेंट आता है, जो भी है वो जो अनहेल्दी होता है आपके लिए भी और आपके बच्चे के लिए भी अनहेल्दी हो सकता है, ये सारी चीज़ें नहीं खानी है। डिलीवरी के बाद आपके घर में कोई हेल्प नहीं है, आपको फ्रेशली कुक्ड फूड नहीं मिल सकता है, तो भी आपको ये इंस्टेंट फूड के ऊपर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स रहते हैं जो आपको अंदर एक तो इनबैलेंस चल रहा है डिलीवरी के बाद, आपके अंदर जो भी इनबैलेंस चल रहा है उसको और इंक्रीमेंट करने में मदद करते हैं, कुछ और मदद नहीं करते ये। आप ऐसा कर सकते हो कि जब बच्चा सो रहा है तब है ना एक टाइम खाना बना लो और दो टाइम खा लो, ऐसा भी कर सकते हो, पर ये इंस्टेंट वाला चीज़ मत कीजिएगा। फोर्थ चीज़ आपको अवॉइड करनी है जो टिन में आता है वो अवॉइड करना है। जैसे टिन, टिन में सूप आता है, सिर्फ गर्म करो और खा लो, वो नहीं लेना है। टिन में जो फ्रूट जूसेस आते हैं वो नहीं लेना है, आपको फ्रेश फ्रूट जूसेस लेने हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि फ्रूट जूसेस से अच्छा आप फ्रूट्स खाओ, वो ज़्यादा आपको फ़ायदेमंद करेगा, क्योंकि उसके साथ साथ आपको फाइबर भी जाएगा। जो कॉन्स्टिपेशन की तकलीफ़ होती है आपको डिलीवरी के बाद वो भी राहत देगा। फ्रेश फ्रूट्स खाओ। जैसे कि पैकेट में सूप आते हैं वो डाल दो, पानी में बॉईल कर दो, वो पी लो, वो सब मत करो। इनफैक्ट आप उसके अलावा टमाटर खा लो, इसे भी आपके हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा। हाँ, आ, हम ये कहते हैं, बहुत सारे वीडियोस में आप बोलोगे कि ये कहती हूँ मैं कि आपके खाने का सिर्फ थर्टी परसेंट इफ़ेक्ट होता है breast milk पे और बाकी सब seventy percent breast milk supply बच्चा ही करता है, तो फिर आप खाने के बारे में क्यों बोल रहे हो? पर फ्रेंड्स आप थर्टी परसेंट तो होता ही है ना, तो थर्टी परसेंट जो इम्पैक्ट होता है वो तो लॉस हो जाएगा, तो आपकी जो क्वालिटी है वो भी डिफ़र करेगी ही। बच्चा मेहनत करने से भी ज़्यादा आपको जो क्वालिटी है वो मेंटेन रखना चाहिए। फिफ्थ थिंग, आपको ऐसी चीज़ अवॉइड करनी है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा अल्कोहल हो। अल्कोहल वाली चीज़ें भी अवॉइड करनी है आपको। जैसे कि कॉकटेल हो गया, अल्कोहल बेस्ड खाने भी बनते हैं वो अवॉइड करो। अल्कोहल बेस्ड स्वीट्स बनते हैं वो भी अवॉइड करो। जो चॉकलेट्स होते हैं, कोई कोई रैप किए हुए चॉकलेट अल्कोहल बेस्ड होते हैं, वो भी अवॉइड करो। अल्कोहल एक ऐसी चीज़ है जो डायरेक्ट इम्पैक्ट करते हैं मदर्स के breast milk पे। वो breast milk लो कर सकता है और उसकी जो क्वालिटी है वो भी ख़राब कर सकता है। एक मैंने वीडियो बनाया था कि अगर आपको अल्कोहल लेना है तो कैसे ले सकते हो, कितनी क्वांटिटी में ले सकते हो और बच्चे पे क्या इफ़ेक्ट होगा और कब लेना है अगर आपको लेना है, उसका लिंक मैं जो है यहाँ पर दे देती हूँ, आप ज़रूर देखिएगा।
फ्रेंड्स, मैं तो कहूँगी कि अल्कोहल जो है आपको अवॉइड करनी चाहिए जब आप breastfeeding कर रहे हो या फिर प्रेग्नेंट हो, तभी भी आपको सारी ये जो अल्कोहल वाली चीज़ें हैं वो अवॉइड करनी है। पर आप अगर ओकेजनली पीना चाहती हो तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, कितना ले सकती हो और कब अपने बच्चे को दूध पिलाने से पहले या बाद में अल्कोहल ले सकती हो। पर महीने में या दो महीने में एक ही बार लेना है, आपको ज़्यादा नहीं लेना है। इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है आपके breast milk पे। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है यहीं तक था। होप सो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स के साथ जिसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं पीहू प्रिंस, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।